दुनिया में लाखों पुरुष यौन समस्या से पीड़ित हैं। इसे ईडी यानी इरेक्शनल dysfunction कहते हैं। ईडी के कारण जिस जोश के साथ यौनिक आनंद मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता तथा पुरुष की संभोग की अवधि भी कम हो जाती है। ईडी के कारण पुरुषों को शर्मिंदगी महसूस होती है। वो मानसिक और शारीरिक रूप से असंतुष्ट रहते हैं। वैवाहिक रिश्ते पर भी दरार आ जाती है। दोनों अपने वैवाहिक जीवन में खुशहाली और प्यार वापस लाना चाहते हैं। ईडी के कारण कई सारे हैं। सबसे बड़ा कारण है मधुमेह यानी डायबिटीज। टाइप टू मधुमेह से पीड़ित 50% से भी ज्यादा पुरुष ईडी की समस्या से परेशान हैं। पुरुष के गुप्त अंग और उसके कई रक्तवाहिनियों के अवरोध के कारण ईडी हो सकता है। कुछ लोग दवाई लेते हैं जैसे कि वाइग्रा, जो उसे कुछ समय के लिए शारीरिक राहत और आनंद दे सकती है, लेकिन भावना युक्त और आनंदित यौन जीवन की गुणवत्ता की कमी महसूस हो जाती है। इसीलिए वाइग्रा जैसी दवाइयां सिर्फ नाम के लिए काम करती हैं। इसके अलावा दिल की बीमारी के मरीजों को वाइग्रा जैसी दवाइयां हानिकारक हो सकती हैं। इसीलिए वाइग्रा जैसी दवाइयां डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं खानी चाहिए। ईडी के अलावा कुछ पुरुष मूत्र लीकेज की समस्या यानी कि urinary incontinence से भी पीड़ित होते हैं। Urinary incontinence तीन प्रकार के होते हैं। स्ट्रेस urinary incontinence, जब एक्सरसाइज, छींक, खांसी, हंसी और यौन कार्य जैसे दैनिक प्रक्रिया के दरमियान मूत्र का लीकेज होता है। अर्ज urinary incontinence या अति सक्रिय मूत्राशय दूसरा प्रकार है, जिसमें आपको कहीं पर और कहीं भी मूत्र विसर्जन की संवेदना अचानक और जोरों से महसूस हो जाती है। मिक्स urinary incontinence, स्ट्रेस तथा अर्ज urinary incontinence. आज की तारीख में urinary incontinence के उपाय हैं, लेकिन बहुत ही सीमित हैं। दवाइयां ज्यादातर नाकाम रहती हैं। कई बार डॉक्टर्स दिन में दो या तीन बार केगेल एक्सरसाइज सूचित करते हैं। लोग ये एक्सरसाइज लंबे समय तक नहीं कर पाते क्योंकि उन्हें ये कठिन, दर्दनाक और बोरिंग लगती हैं, इसलिए इच्छनीय नतीजे नहीं मिलते हैं। ईडी और यूआई दोनों के लिए एक नई तकनीक से आप दोनों से छुटकारा पा सकते हैं। iPAT कुर्सी।
iPAT कुर्सी EXMI भारत में iPAT के नाम से जानी जाती है। इस नई तकनीक से ईडी का इलाज पूरी तरह से हो जाता है और वैवाहिक खुशहाली लौट आती है। iPAT कुर्सी यूआई का भी पूरी तरह से इलाज कर देता है। iPAT जैसी क्रांतिकारी टेक्नोलॉजी को लेकर कई सारी मेडिकल प्रकाशन प्रशंसा कर चुके हैं। EXMI iPAT अट्ठावन से भी ज्यादा देशों में उपलब्ध है। 20 लाख से भी ज्यादा मरीजों का उपचार इस तकनीक द्वारा किया गया है और सिर्फ दो महीने की ट्रीटमेंट में उन्हें यौन शक्ति मिली है तथा यूआई की तकलीफ से आजादी मिली है। iPAT ट्रीटमेंट से यौनिक अंगों में रक्त प्रवाह बढ़ता है तथा इच्छित मात्रा में इरेक्शनल फंक्शन से पुरुष यौनिक क्रिया में ज्यादा सक्रिय रहते हैं। iPAT की वजह से उनकी वैवाहिक जीवन में खुशहाली और प्यार वापस आया है। ट्रीटमेंट की प्रक्रिया बहुत आसान है। आपको सिर्फ iPAT की कुर्सी पर बैठना है। जब मशीन शुरू होता है, आप अनुभव कर पाएंगे कि ट्रीटमेंट शुरू हुई है और आप अपने कमर के निचले हिस्से में यानी आपके गुप्त जगह पर वाइब्रेशंस महसूस करेंगे। iPAT की ट्रीटमेंट दर्द रहित है, यह सुरक्षित भी है क्योंकि आज तक किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स का एक भी केस दर्ज नहीं हुआ है। iPAT के जरिए अब आप ईडी और यूआई को भूल जाइए और अपनी वैवाहिक जिंदगी पर आराम से और आसानी से काबू पाएं। हम आशा करते हैं कि आपके वैवाहिक जीवन में खुशहाली और प्यार लौट आए। आपके डॉक्टर आपकी कोई दुविधा या प्रश्न का उत्तर देने में खुश होंगे। iPAT की ट्रीटमेंट में आपका स्वागत है। हम आपको सामान्य और खुशहाल जीवन के लिए शुभकामनाएं देते हैं, कई सालों के लिए।
ये रिकॉर्डिंग आपकी अनुमति से किया जा रहा है क्योंकि इशू थोड़ा पर्सनल है, आपका चेहरा दिखाई नहीं जाएगा। Is that okay?
आ, शुक्रिया। आ, मैं ये रिकॉर्डिंग अपनी मर्ज़ी से इसलिए दे रहा हूँ ताकि और लोगों को भी सच्चाई मालूम पड़ सके।
शुरू करते हैं आपकी उम्र से। क्या उम्र होगी आपकी?
आ, सर मेरी उम्र छियालीस साल है।
अपनी तकलीफ़ के बारे में कुछ बताएं, कितने साल से है, क्या-क्या तकलीफ़ें हैं, क्या-क्या ट्राई किया आपने?
सर कुछ चार पाँच साल पहले मेरे डॉक्टर ने कहा कि मुझे डायबिटीज़ हो गया है। थोड़ा बुरा लगा। फिर जब ये महसूस हुआ कि आजकल डायबिटीज़ तो काफ़ी कॉमन है, मैं और मेरी वाइफ संभल गए और इलाज में जुट गए।
डायबिटीज़ भी कंट्रोल में आ गया, दो तीन साल ठीक रहा। आ, लेकिन आ,
जी आराम से बताएं आप।
दो साल पहले की बात है, आ, तकरीबन डायबिटीज़ को हुए तीन साल हो गए थे। आ, जब मैरिड लाइफ यू नो मतलब सेक्स लाइफ में बहुत कमी महसूस होने लगी। पहले ऐसा कुछ भी नहीं रहा। वाइफ और मेरे बीच तनाव भी बढ़ने लगा। सर लाइफ में जैसे मज़ा ही ख़त्म हो गया।
तो फिर क्या क्या ट्राई किया आपने? काफ़ी कुछ ट्राई किया होगा आपने।
<laughs> जी कुछ पहले तो घरेलू नुस्खे ट्राई किए, जड़ी बूटी ऐसा सब कुछ ट्राई किया, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फिर डॉक्टर साहब से पूछा तो डॉक्टर साहब ने वाइग्रा जैसी कोई दवाई लेने को कहा था। आ, मैंने ली, थोड़ा फ़ायदा भी ज़रूर हुआ, लेकिन थोड़ा ही, मतलब पहले जैसा नहीं था। ऊपर से डॉक्टर साहब ने कहा था कि ये दवाई बार बार नहीं लेनी चाहिए, तो वो भी एक डर लगा रहता था।
ये तो बताया आपने आपकी मैरिड लाइफ, आपकी सेक्सुअल लाइफ के बारे में, और कोई तकलीफ थी आपको?
सर उसी दौरान एक तकलीफ़ और शुरू हो गई थी, जैसे हंसते या खांसते वक्त पेशाब थोड़ा थोड़ा लीक हो जाता था। आ, दोनों तकलीफ़ों से बहुत ही परेशान हो गया था, ऊपर से वाइफ भी परेशान थी। पर यह तो अच्छा हुआ कि हमारे डॉक्टर ने बताया कि एक नई मशीन अब इंडिया में आई है जो दोनों तकलीफ़ों से राहत देती है। यह सुन के मैं iPAT ट्रीटमेंट के लिए आया था। थोड़ा अलग एक्सपीरियंस था। आ, पहले दस सिटी में कोई फ़र्क महसूस नहीं हुआ, मगर डॉक्टर साहब ने कहा धीरज रखो, फ़ायदा होगा। अचानक पंद्रहवें सिटिंग के आसपास काफ़ी फ़र्क पड़ा। सेक्स लाइफ में काफ़ी सुधार हुआ आया, सेक्स लाइफ में काफ़ी सुधार आया, पेशाब लीकेज भी काफ़ी कम हो गया। और अब जब ट्रीटमेंट ख़त्म होने आया है, आ, मतलब बीसवें सिटिंग के आसपास दोनों ही तकलीफ़ें तकरीबन ख़त्म हो गई है। मैं काफ़ी खुश हूँ, ऑलमोस्ट नॉर्मल लाइफ हो गई है। और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि वाइफ भी खुश है। मान लीजिए लाइफ में खुशियाँ लौट आई है, अब सब कुछ नॉर्मल है।
मतलब ये कि iPAT के ट्रीटमेंट से आपकी दोनों तकलीफें दूर हो गई, आपके सेक्सुअल प्रॉब्लम भी और आपके यूरिनरी प्रॉब्लम भी। Thank you very much.